Free fire game की लत में नाबालिग बने चोर, घर से उड़ाए लाखों के जेवर। अब एक खबर लोगों को सावधान करने की। कोरोना काल में बच्चों की पढ़ाई ऑनलाइन चल रही है। छतरपुर में एक ऐसा मामला सामने आया है जो लोगों को सोचने पर मजबूर कर रहा है कि किस तरह ऑनलाइन पढ़ाई के चक्कर में बच्चे मोबाइल में गेम खेलने के आदी हो रहे हैं। कोतवाली थाना क्षेत्र में एक मामला सामने आया है जिसमें दो नाबालिग युवक अपने ही घर पर चोर बन गए। दरअसल ऑनलाइन पढ़ाई के दौरान एक 16 साल का छात्र और एक 12 साल का छात्र पढ़ाई की जगह free fire गेम खेलने लगे। उन दोनों को इस गेम की इस तरह लत लगी कि उन्होंने घर से मम्मी के सोने के हार और जेवर चोरी कर बाजार में बेचकर उसे नया मोबाइल और रिचार्ज कराना शुरू कर दिया। जब इनकी मां को अपनी अलमारी से सोने के हार और जंजीर चोरी होने की सूचना लगी तो उन्होंने पहले अपने बेटे से पूछा तो उसने इनकार कर दिया। तब इस मामले की शिकायत एसपी के पास पहुंची तो उन्होंने मामले को गंभीर समझते हुए जांच करवाई तो मोबाइल में दोनों बच्चों की बातचीत से पूरा मामला खुल गया। पुलिस ने बच्चों के चुराए सोने के हार सोने चांदी की दुकान से बरामद कर बच्चों को समझाइश देकर छोड़ दिया। पुलिस ने बच्चों के परिजनों से अपील की कि ऑनलाइन पढ़ाई के दौरान बच्चों पर नजर रखें। aadarshnews के लिए पत्रकार सोहराब मंसूरी की रिपोर्ट।
कल कोतवाली थाना अंतर्गत दो परिवार आए थे अभिभावक। उनके घर में कुछ सोना चांदी चोरी हुआ था और कुछ नकदी कम हुई थी, जिस संबंध में शिकायत की गई थी। अभिभावकों को स्वयं जब शक हुआ तो उन्होंने भी अपने मोबाइल पर सर्विलांस किया और पुलिस ने जब जांच की तो उसमें पाया गया कि घर के ही बच्चे जो ऑनलाइन स्टडी के लिए मोबाइल मिलता था उसमें गेम खेलने के आदी हो गए थे और उसमें रिचार्ज कराने के लिए उन्होंने घर से पैसा और सोना चांदी चुराना शुरू कर दिया था।
मध्यप्रदेश की खबरों से UPDATE रहने के लिए अभी aadarshnews को अपने मोबाइल पर सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन ऑन करें। साथ ही अधिक जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट पर विजिट करें।